Hello students, welcome to allexamplace. allexamplace में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। अगर आप घर बैठे तैयारी कर रहे हैं mpsi और कांस्टेबल की, तो हमारी application allexamplace download कीजिए और इस पर आपको study material and test series भी प्रोवाइड की जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का हमारा Lecture, जो कि रिलेट करता है Award and Honour से। किससे? Award and Honour से रिलेट करता है। इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। तो हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, the Cannes award is given for excellence in which of the following field? In which of the following field? Literature, films, journalism, economics. Cannes award किस क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए दिया जाता है? तो इसका सही जवाब है option number B. Option number B इसका सही जवाब है फिल्म्स। फिल्म्स के फील्ड में यह Award दिया जाता है। तो चलिए आते हैं हम हमारे अगले सवाल पर, और हमारा अगला सवाल है, consider the following statements about Paramvir Chakra. Paramvir Chakra जो है वो इंडिया में दिया जाता है for ultimate brave. Ultimate brave के लिए परमवीर चक्र दिया जाता है। तो चलिए फिर से क्वेश्चन पर आते हैं। Consider the following statements about Paramvir Chakra. Paramvir Chakra के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो जो कथन है, जो स्टेटमेंट है वो है, it is the highest peace time gallantry award, it is the replacement of British Victoria Cross, it can be awarded to civilians. तो इसका सही जवाब है option number A. Option number A इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। ये रिलेट करता है it is the highest peace time gallantry award. तो आते हैं अगले सवाल पर, और हमारा अगला सवाल है Grammy award. Grammy award is given in the field of, Grammy पुरस्कार के क्षेत्र में दिया जाता है। ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो हमारे ऑप्शंस है एक्टिंग, म्यूजिक, सिंगिंग और बॉक्सिंग। इसका सही जवाब है option number B. Option number B music. Music के फील्ड में यह Award दिया जाता है और यह दिया जाता है रिकॉर्डिंग एकेडमी के द्वारा। रिकॉर्डिंग एकेडमी, रिकॉर्डिंग एकेडमी के द्वारा यह Award दिया जाता है। तो चलिए आते हैं हम हमारे अगले सवाल पर। हमारा अगला सवाल है, the first woman to get the Bharat Ratna award is. The first woman to get the Bharat Ratna award is Mother Teresa, Indira Gandhi, Lata Mangeshkar, Sarojini Naidu.
भारत रत्न पुरस्कार पाने वाली पहली महिला है। तो इसका सही जवाब है option number B, option number B Indira Gandhi. Indira Gandhi जो है यह पहली महिला है जिन्हें भारत रत्न Award मिला था, भारत रत्न Award मिला था। और यह पहली भारतीय महिला है, पहली भारतीय महिला है जो कि हमारे देश की प्रधानमंत्री भी रह चुकी है। तो चलिए आते हैं अगले सवाल पर, और अगला सवाल है Dronacharya award. Dronacharya award is related to, Dronacharya award is given in, किस फील्ड में दिया जाता है द्रोणाचार्य Award? द्रोणाचार्य पुरस्कार में दिया जाता है किस फील्ड में? Literature, peace, sports coaching, bravery. तो इसका सही जवाब है option number C, option number C sports coaching. Sports coaching means जो कोच होते हैं, जो टीम के जो प्लेयर्स होते हैं उनको ट्रेन करते हैं, स्पोर्ट्स में जो कोच होते हैं उन्हें ये Award दिया जाता है by the ministry of youth affair and sports के द्वारा, by the ministry of youth affairs and sports के द्वारा। चलिए आते हैं अगले सवाल पर, और हमारा अगला सवाल है Kalidas Samman award has been instituted by, Kalidas Samman award has been instituted by, Kalidas Samman पुरस्कार द्वारा स्थापित किया गया है। तो हमारे ऑप्शंस है government of Punjab, government of Uttar Pradesh, government of Madhya Pradesh and government of Chhattisgarh. तो इसका सही जवाब है option number C, government of Madhya Pradesh के द्वारा कालिदास सम्मान Award जो है वह इंस्टीट्यूट किया गया था। और यह फर्स्ट बार जो दिया गया था, फर्स्ट टाइम ये Award दिया गया था 1980 में। 1980 में फर्स्ट टाइम यह Award दिया गया था। और यह Award जो है वो दिया जाता है चार फील्ड में, जो है classical dance, classical music, theatre and plastic arts. Plastic arts, इन चार फील्ड में जो भी सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस और जिसको आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट मिलती है उन्हें यह Award दिया जाता है। तो चलिए आते हैं हम हमारे अगले सवाल पर। हमारा अगला सवाल है in which field is the Dhanvantari award given? In which field is the Dhanvantari award given? Dhanvantari पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? धन्वंतरी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो यह दिया जाता है medical field. Option number B is the correct answer. Medical field में धन्वंतरी Award दिया जाता है और धन्वंतरी को जाना भी जाता है the Hindu god of medicine के नाम से, the Hindu god of medicine के नाम से भी धन्वंतरी को जाना जाता है। चलिए आते हैं हम हमारे अगले सवाल पर, और हमारा अगला सवाल है in which of the following fields is the BC Roy award given? Is the BC Roy award given? Music, journalism, environment, medical. निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में बीसी रॉय Award दिया गया?
Music, journalism, environment, medical. वापस से रिपीट करती हूँ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में बीसी रॉय Award दिया गया? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका फटाफट से कमेंट करके आंसर बताइए। तो इसका जो सही जवाब है वो है option number D, option number D medical. Medical की फील्ड में यह Award दिया जाता है। इनका पूरा नाम है, इनका पूरा नाम है द बीसी रॉय Award जो है, इनका पूरा नाम है विधान चंद्र रॉय। क्या नाम है इनका? विधान चंद्र रॉय। इनके नाम से यह Award दिया जाता है by the Medical Council of India, by the Medical Council of India. और ये प्रदान किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा on National Doctors Day. National Doctors Day के दिन ये प्रदान किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा यह प्रदान किया जाता है नेशनल डॉक्टर्स डे को, जो सेलिब्रेट किया जाता है फर्स्ट जुलाई, फर्स्ट जुलाई को यह सेलिब्रेट किया जाता है। तो चलिए आते हैं हम हमारे अगले सवाल पर। Which of the following is the second highest gallantry award? Which of the following is the second highest gallantry award in India? निम्नलिखित में से कौन भारत का दूसरा सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है? भारत का दूसरा सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? तो इसका सही जवाब है option number B, Mahavir Chakra. Mahavir Chakra सही जवाब है। यह दूसरा सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है भारत का, जो है महावीर चक्र। और जो first, first highest gallantry award जो है वह है परमवीर चक्र। परमवीर चक्र, परमवीर चक्र Award जो है वह फर्स्ट हाईएस्ट गैलेंट्री Award है और यह जो Award है वो अल्टीमेट ब्रेव के लिए दिए जाते हैं। तो चलिए आते हैं हम हमारे अगले सवाल पर, और हमारा अगला और आखिरी सवाल है, which of the following awards is given in for the field of medicine? For the field of medicine. इससे रिलेटेड अभी हमने एक क्वेश्चन किया था, तो आपको याद होना चाहिए कि चिकित्सा के क्षेत्र के लिए निम्न में से कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? कौन सा पुरस्कार दिया जाता है चिकित्सा के क्षेत्र में, in the field of medicine? तो इसका सही जवाब है option number A, BC Roy award. BC Roy award दिया जाता है in the field of medicine. तो इसी के साथ आज के हमारे टॉप टेन क्वेश्चंस खत्म होते हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इन्हें प्रॉपर रिवाइज करें और इनके नोट्स रेडी करके इन्हें रिवाइज करते रहिए। Thank you for watching this video दोस्तों, मिलते हैं अगले Lecture में। जय हिंद, जय भारत।